Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 17 फरवरी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और इस वीडियो का PDF लिंक आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर उसको SUCCESS WITH RAI ACADEMY के नाम से सर्च कर सकते हैं। तो चलिए अब आज के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लकड़ी के खिलौने, स्थानीय कलाकृति, हस्तशिल्प को बढ़ावा देने हेतु फ्लिपकार्ट के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने लकड़ी के खिलौने, स्थानीय कलाकृति, हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता ज्ञापन कारीगरों, बुनकरों, शिल्पकारों और एमएसएमई को महाराष्ट्र के लाखों ग्राहकों को भारत में अपने उत्पादों का प्रदर्शन करने में सक्षम करेगा। फ्लिपकार्ट इन सभी निर्माताओं को पैकेजिंग और ब्रांडिंग के लिए मुफ्त प्रशिक्षण भी देगा। इसके साथ ही कंपनी द्वारा प्रोडक्शन फोटोग्राफी भी की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री सॉरी वित्त मंत्रालय ने चालू तिमाही में सरकारी स्वामित्व वाली सामान्य बीमा कंपनियों में कितने हजार करोड़ रुपए की पूंजी निवेश करने का फैसला किया है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन, तीन हजार करोड़ रुपए। वित्त मंत्रालय ने चालू तिमाही में सरकारी स्वामित्व वाली सामान्य बीमा कंपनियों में तीन हजार करोड़ रुपए की पूंजी निवेश करने का फैसला किया है। इन बीमा कंपनियों के वित्तीय स्वास्थ्य को बेहतर बनाने हेतु यह पूंजी निवेश किया जाएगा। सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए 28 लाख करोड़ रुपए के सकल अतिरिक्त व्यय के लिए संसदीय मंजूरी प्राप्त करने का प्रयास किया था। यह राशि अनुदानों के पूरक मांगों के दूसरे और अंतिम बेंच के हिस्से के रूप में मांगी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने मार्क लिस्टोसेला को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ और प्रबंध निदेशक यानी एमडी नियुक्त किया है? इसका राइट आंसर होगा टाटा मोटर्स लिमिटेड ने, यानी कि A option. Tata Motors limited ने मार्क लिस्टोसेला को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। लिस्टोसेला की नियुक्ति 1 जुलाई 2021 से प्रभावी होगी। वे टाटा मोटर्स के वर्तमान सीईओ और एमडी गुंटर वचेक की जगह लेंगे, जिन्होंने व्यक्तिगत कारणों के अनुबंध के अंत में जर्मनी में स्थानांतरित होने की इच्छा व्यक्त की थी। लिस्टोसेला फ्यूसो ट्रक और बस कॉर्प के पूर्व अध्यक्ष और सीईओ हैं और एशिया में डेमलर ट्रकों के प्रमुख हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 फरवरी 2021 को किस राज्य के बहराइच और बहराइच में महाराजा सुहेल देव के स्मारक का शिलान्यास किया है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन उत्तर प्रदेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश के बहराइच में महाराजा सुहेल देव के स्मारक का शिलान्यास किया है। महाराजा सुहेल देव ग्यारहवीं सदी में सारस्वत के सम्राट थे। सुहेल देव ने महमूद गजनवी के भांजे सालार मसूद को मारा था। राजभर और पासी जाति के लोग उन्हें अपना वंशज मानते हैं, जिनका पूर्वांचल के कई जिलों में खासा प्रभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारतीय मूल की किस महिला को श्रम और श्रमिकों के लिए घरेलू सहायक परिषद में विशेष सहायक सहायक नामित किया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन प्रोनीता गुप्ता। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारतीय मूल की प्रोनीता गुप्ता को श्रम और श्रमिकों के लिए घरेलू सहायक परिषद में विशेष सहायक नामित किया है। Pronita Gupta centre for law and social policy में जॉब क्वालिटी टीम की निदेशक थीं। उन्होंने कम आय वाले परिवारों के श्रमिकों के लिए नौकरी की गुणवत्ता में सुधार करने, श्रमिक सुरक्षा को मजबूत करने और काम करने के लिए आर्थिक सुरक्षा बढ़ाने की नीतियों की वकालत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर तीन सौ बासठ के बाद ग्रैंड स्लैम में 300 जीत दर्ज करने वाला दुनिया का दुनिया का दूसरा खिलाड़ी बन गया है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन नोवाक जोकोविच। आठ बार के ऑस्ट्रेलियाई open champion Novak जोकोविच ग्रैंड स्लैम में तीन सौवीं जीत दर्ज करने वाले दुनिया के दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। दुनिया के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी जोकोविच ने कनाडा के मिलोस राओनिक को सात छः चार छः छः एक छः चार से हराकर यह उपलब्धि हासिल की है। दिग्गज रोजर फेडरर तीन सौ बासठ का नाम सर्वाधिक जीत का रिकॉर्ड है। नोवाक जोकोविच सर्बिया के एक प्रमुख टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईपीएल टीम किंग्स इलेवन पंजाब की फ्रेंचाइजी ने हाल ही में टीम का नाम बदलकर क्या रख दिया है? इसका राइट आंसर होगा fourth option Punjab Kings. Kings eleven Punjab ने अपना नाम बदल दिया है। इंडियन प्रीमियर लीग में के अगले सत्र में यह पंजाब किंग्स टीम कहलाएगी। किंग्स इलेवन पंजाब आईपीएल की उन आठ टीमों में से एक है जिसने यूएई में पिछला सत्र खेला था। इस महीने होने वाली आईपीएल की नीलामी से पहले ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल को टीम ने रिलीज करने का फैसला लिया है। वर्तमान में टीम के कप्तान लोकेश राहुल हैं। उनसे पहले टीम के कप्तान के तौर पर भारतीय क्रिकेट टीम के युवराज सिंह तथा वीरेंद्र सहवाग भी रह चुके हैं तथा ऑस्ट्रेलिया के जॉर्ज बेली को भी कप्तानी करने का मौका मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज ने सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का घोषणा की है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन नमन ओझा। भारतीय टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज नमन ओझा ने 15 फरवरी को अपने संन्यास की घोषणा कर दी। नमन ओझा के नाम घरेलू क्रिकेट में रणजी ट्रॉफी के दौरान विकेट के पीछे सबसे ज्यादा शिकार करने का रिकॉर्ड दर्ज है। इस विकेट कीपर बल्लेबाज ने साल 2010 में श्रीलंका के खिलाफ अपना वनडे डेब्यू किया था। उन्होंने टीम इंडिया के लिए एक टेस्ट, एक वनडे और दो टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं। वह आईपीएल में दिल्ली डेयरडेविल्स, राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से खेल चुके हैं। तो ये 17 फरवरी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस थे। इस वीडियो का PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें आपको इसके आंसर भी मिल जाएंगे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।